गुड मॉर्निंग। चलिए आज देखते हैं सेकंड फ्लोर की बालकनी और साथ ही करेंगे Zucchini की हार्वेस्टिंग। और हाँ, आज मैं सब्जी भी बनाऊंगी Zucchini की, तो वो भी मैं वीडियो के अंत में शेयर करूंगी कि मैं किस तरह बनाती हूँ। ये मेरे घर की सेकंड फ्लोर की बालकनी है, जो मैंने, मेरा जो पहला चैनल है इंडियन टेरेस गार्डनिंग आर्ट, मैंने उस पर बहुत बार शेयर किया है, ये वाली बालकनी शेयर की है। और ये हमने प्लान करके ही ये बेल लगाई थी। इस तरह भी सजा सकते हैं हम बालकनी को। और पेड़ों से या बेलों से लदी बालकनी सच में बहुत खूबसूरत लगती है, सुकून तो देती ही है। और जो ये बेल लगाई है इसका नाम है फायर बुश, और इसके फूलों का रंग भी देखिए बिल्कुल फायर की तरह है। और यदि हमें कलर कॉम्बिनेशन सीखना है ना, तो हम नेचर से सीखें, बल्कि हम सीखे ही नेचर से हैं, सच तो बात यह है। देखिए आप, ग्रीन में ऑरेंज का कलर शेड कितना कंट्रास्ट जाता है। तो जब घर में बेलें लगी होती हैं और इस तरह खिल रही होती हैं तो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे जंगल में मंगल हो रहा है। नेचर अगर घर में उतर के आ जाए तो प्रकृति के बीच बैठने का आनंद हमें बखूबी मिलता है। यही प्लान करके मैंने ये बेल लगाई थी और अब देखिए ये एक साल की ट्रेलिस है। बेल बहुत पुरानी है, यानी कि जब मकान बना था हम कह सकते हैं 19-20 साल पुरानी बेल है। और बस इस पोर्शन का रेनोवेशन हुआ था इस ऊपर के रूम का, तो तब हमने लोहे का जाल बनाकर, ट्रेलिस बनाकर इस बेल को बस सहारा दे दिया। और ये जो ऊपर की ग्रोथ है ये मात्र एक साल की है। बेलों की टेंडेंसी होती है कि वो आगे की तरफ ग्रोथ करती हैं, पीछे की तरफ से पत्ते झड़ते जाते हैं और फिर पीछे की तरफ पत्ते नहीं आते, तो पीछे की तरफ सूखी हुई हो जा, हो जाती हैं। हमें अगर लगता है कि हमें पीछे की तरफ फिर से हरा करना है तो हम आगे की ग्रोथ को ही पीछे की तरफ टर्न कर देंगे तो वो लटक के उस तरफ पहुंच जाएगी, अन्यथा पीछे ग्रोथ नहीं आती। तो अब देखती हूँ मैं कि अगले साल ये मेरी ग्रोथ जो ट्रेलिस पे है, तो अगर हमें पीछे ग्रोथ चाहिए तो फिर हमें बेल की प्रूनिंग करनी होती है। जहाँ से हम प्रूनिंग कर देंगे वहाँ से फिर नई ब्रांचेस निकलेंगी। तो यही मैं देखूँगी अगले साल, अगर ये सूखने लग गई इस तरह तो फिर मैं प्रूनिंग भी करूँगी, शायद करना ही पड़े। और वो मेरे सदाबहार अडेनियम जो <laughs> मेरे पास बहुत सारे हैं, जो टेरेस पर भी हैं और मेरे घर की बालकनी में, जो मेरा घर है उसके, उसके बालकनी में भी हैं और ये सेकंड फ्लोर की बालकनी में भी हैं। और वो इसलिए इतने सारे हो गए कि मुझे बीज से उगाना अच्छे से आ गया। और इसी बेल का व्यू आप टेरेस से देखिए, उस टेरेस से जहाँ मेरी ढेर सारी सब्जियाँ लगी हैं, या यूँ कहें कि मैंने उसे छोटे से खेत में तब्दील कर दिया है।
यहाँ भी वही ग्रीन और ऑरेंज की वेव्स देखिए। हम कितना ही महँगा डेकोरेटिव डेकोरेटिव पीस ले आए, लेकिन जो ये नेचर का डेकोरेशन है ना, इसके आगे इसके आगे कोई भी नहीं है और ये कभी भी एक जैसा नहीं होता, सबके यहाँ डिफरेंट होता है। जब रेनोवेशन हो रहा था तभी मैंने सोच लिया था कि इस बेल को मैं छत में ऊपर तक लाऊँगी और आसानी से वो आ भी गई। अभी ये पूरी तरह खिली नहीं है, अभी और खिलेगी और दिसंबर से फरवरी तक ये रहती, तीन महीने फ्लावरिंग हमको मिलेगी। और अब मैं कैमरा घुमाती हूँ अपनी छत की तरफ और चलिए अब हम हार्वेस्ट करेंगे Zucchini और फिर बनाएंगे फटाफट एक सादा सरल सब्जी। गार्डनिंग मेरे लाइफस्टाइल में शामिल है, इसलिए गार्डनिंग को लेकर कुछ ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं कि कितनी, कितना ख़र्चा, कितनी बचत और कितनी पैदावार, ये सब मैं सोचती नहीं हूँ। गार्डनिंग मेरे जीने का तरीका है। ये Zucchini तोड़ लेती हूँ, एक छोटे से बैग में लगी है, एक पुराना जीन्स स्कर्ट था, पुराना जीन्स का स्कर्ट, उसको हमने बनाया था ग्रो बैग। मेरे पुराने चैनल पे आप जाके देखेंगे तो ये ग्रो बैग बनाने का तरीका भी मिल जाएगा। तो ये Zucchini मैंने तोड़ ली है। और देखिए हम लोग क्या करते हैं कि आपको यूट्यूब चैनल पर रेसिपीज़ बहुत मिल जाएंगी, पर मैं जो बताती हूँ वो वो रेसिपी होती हैं जो हम रोज़मर्रा में खाते हैं। यानी कि अब देखिए हम दो सीनियर सिटीज़न हैं, हमारे हिसाब से हम खाना बनाना तो बहुत ऐसा मसा मसालेदार या कुछ बहुत स्पाइसी हम नहीं बनाते। तो ये सादा सिंपल Zucchini की सब्ज़ी है जो मैं बना रही हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ। आप बना के गर्मा गर्म तत्काल खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। हाँ, ये मैंने भी पहली बार इस साल उगाई है और मैंने खाई भी इस साल है, इसलिए मैं अपने अनुभव से आपको बता रही हूँ कि बहुत स्वादिष्ट लगती है। अगर मुझसे इसके स्वाद के बारे में पूछा जाए तो मैं कहूँगी कि लगभग लौकी जैसी है। लौकी की तरह ये हार्ड हो जाए तो इसके गूदे में बीज पड़ जाते हैं, अगर नरम है, ये मेरी नरम है तो इसमें भी बीज नहीं है तो मैं पूरी काट ले रही हूँ। एक मुझसे हार्ड भी हो गई थी तो फिर मैंने उसका गूदा हटाया बिल्कुल लौकी की तरह ही। और ये लिया कुकर और डाला हमने थोड़ा सा तेल और डाला जीरा हींग, अच्छा जीरा, जीरा हींग मुझे बहुत पसंद है। और लहसुन वहसुन मैं बहुत कम खाती हूँ, थोड़ा सा प्याज डाल दूँगी। तो अदरक हरी मिर्च कुकर में बना रही हूँ, फटाफट वाला काम।
और ये थोड़ी सी प्याज, एक Zucchini है तो उसमें एक प्याज होगी, एक इंच अदरक का टुकड़ा होगा, दो हरी मिर्च और उन्हें भून लिया। और फिर वही जो रोज़मर्रा के हल्दी, धनिया पाउडर और लाल मिर्च, बस ये तीन मसाले डाले। और अब मैं डालूँगी टमाटर। टमाटर दो डाल रही हूँ, आप एक भी डाल सकते हो, ये टेस्ट पर निर्भर है। मुझे टमाटर का टेस्ट बेहद पसंद है। और मैं इसको अच्छे से गलाऊँगी। चाहे तो आप आधा मिनट के लिए कुकर का ढक्कन लगा के भी गला सकते हो और नहीं तो खोल के भी गला सकते हो। टमाटर भुन गया अच्छे से। अब भुने भुने हुए टमाटर में गरम मसाला डाल दे रही हूँ थोड़ा सा, पहले से नहीं डाला, नहीं तो फ्लेवर उड़ जाता है उसका। अब कटी हुई Zucchini डाल दी और बस पानी वानी नहीं डालना है। जैसे लौकी में अपना पानी होता है वैसे थोड़ा सा इसमें भी पानी होता है। और खूब ऊपर नीचे चला के थोड़ा सा इसको भूनते हैं, ऐसा कि एक मिनट के आसपास, ताकि जो ऑयल है ना, मसाला और टमाटर के रस वाला ऑयल है, वो इससे लिपट जाए। बस उसके बाद कुकर का ढक्कन लगा दिया, पानी नहीं डाला और गैस की फ्लेम बिल्कुल सिम पे कर दी। चूँकि पानी नहीं डाला है तो फ्लेम तेज़ नहीं करेंगे, अगर फ्लेम तेज़ कर देंगे तो जलने का डर है। बस एक सीटी ले ली, एक सीटी करके सिम पे करके एक मिनट रख लिया और अब खोल दिया कुकर, देखिए। और ये थोड़ी लटपटी सी, थोड़ी गीली, थोड़ी सूखी तैयार हो गई <laughs> Zucchini. अभी इसमें धनिया पत्ती डलेगी खूब सारी। ये मेरे हॉबी में आता है टमाटर और धनिया पत्ती, दो चीज़ मुझे बहुत ही पसंद है। आप ज़रूर बना के देखना इस तरह Zucchini और फिर कमेंट करके बताना सादा सरल तरीके से बनी ये सब्ज़ी कितनी स्वादिष्ट लगी और वीडियो कैसा लगा ये भी बताएं। और हाँ, अगर मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।